नरेंद्र मोदी संसद भवन में कहते हैं कि विपक्ष हमेशा चाहती है कि इस बार वो हम लोगों को आउट कर देंगे, इसके लिए वो साल भर चार साल तक फील्डिंग लगाते हैं और जब संसद भवन में अविश्वास प्रस्ताव के लिए वो इसी के बहाने वो जब हम लोगों के सामने बॉलिंग करते हैं, आउट करने की कोशिश करते हैं, तो विपक्ष केवल नो बॉल फेंकता है और सारी बैटिंग, सारे छक्के, सारे सेंचुरीज हमारे तरफ से लग जाती है। वो लोग आते तो हैं हमको कमजोर दिखाने के लिए, हमारी सच्चाई बाहर लाने के लिए, बल्कि खुद इनकी सच्चाई बाहर आ जाती है, ये एक्सपोज हो जाते हैं। और जिस प्रकार से संसद भवन में ये अपने बहुमत को साबित नहीं कर पाते, अपने आप को कमजोर दिखा देते हैं, ठीक एक साल बाद जब चुनाव होता है तो यही नतीजा जनता भी इनको दिखाती है। वो 2018 की बात करते हैं कि ईश्वर का सौभाग्य था, भगवान ने कुछ अच्छा चाहा था कि ये लोग 2018 में भी अविश्वास प्रस्ताव लेकर आए। तभी हमने कहा था कि इसका आपको परिणाम देखने को मिलेगा, आगे से ऐसा मत कीजिएगा, लेकिन ये लोग मानते नहीं हैं। 2018 में लेकर आते हैं, 19 में भयानक जीत मिलती है, पहले से ज़्यादा सीट भाजपा को आ जाती है, पहले से ज़्यादा सीट I.N.D.I.A. गठबंधन को आ जाती है, और इस बार 23 में भी ये लोग लेकर आएंगे, फिर जनता के सामने ये लोग ऐसे ही एक्सपोज होंगे और 2024 में अब पहले से भी ज़्यादा सीट हम लोग जीतने वाले हैं। वहां पे पहुंचते ही वो राहुल गांधी के ऊपर खूब निशाना साधते हैं, एक एक लोगों का मजाक उड़ाते हैं। जो भी इंडिया गठबंधन में शामिल दल हैं, जो कभी कांग्रेस के खिलाफ रहते हैं, उनका जमकर मजाक उड़ाते हैं और वो एकदम फनी अंदाज में जो मन में आता है, एकदम लगता है कि जैसे उनको ओपन फील्ड मिला हुआ है, खूब बोलते हैं। अब मोदी ने संसद भवन में क्या कुछ कहा राहुल गांधी के ऊपर, जो विपक्षी दल हैं, जो कभी कांग्रेस के खिलाफ थे अब उनके साथ है, इनको लेकर क्या कुछ कहा, विस्तार से सारी कहानी आपको वीडियो में आगे बताएंगे। पर उससे पहले नमस्कार, जनता जंक्शन देख रहे हैं आप और मैं हूं सन्नी मिश्रा। कैमरे के पीछे हमारे साथी विशाल खड़े हैं। तीन दिन से संसद भवन में अविश्वास प्रस्ताव के ऊपर लगातार चर्चा हो रहा था और विपक्ष बार बार ये मांग कर रहा था कि आखिर पीएम इस पर बात करने से, संसद भवन में आकर इस पर बहस करने से क्यों बच रहे हैं। खूब इंतजार हुआ, खूब बात हुआ, कहा जाने लगा कि मोदी डर गए हैं और आखिरकार आज वो समय आया जब पहले से ही ये बात तय हुई कि आज मोदी आएंगे। जो बीजेपी का IT cell है, जो डिजिटल लोग प्रचार करते हैं, वो पहले से ही माहौल बनाने लगा था कि आज एकदम खास दिन होने वाला है। 2018 के जो उनका भाषण था उसके क्लिप्स काट काट कर डाले जाने लगे थे कि आज फिर से ऐसे ही विपक्ष की वो एकदम बखिया उधेड़ कर रख देंगे। मोदी संसद भवन में आते हैं, उनके साथ एक अच्छा प्लस पॉइंट वो भाग्य कहें, जैसे मोदी ने खुद कहा कि हमारा सौभाग्य होता है कि हमको बोलने को मौका मिलता है अविश्वास प्रस्ताव पर। वो आते हैं, उससे पहले ही राहुल गांधी वॉकआउट कर चुके होते हैं। वो कहते हैं संसद में भवन में जब वो बोल रहे होते हैं, वो कहते हैं कि भारत सरकार ने, जो अभी बीजेपी की सरकार है, इसने भारत माता की हत्या कर दी है। अब इस पर विरोध जताया जाता है कि भारत माता की हत्या कहना बहुत गलत है।
राहुल गांधी को यह बात पसंद नहीं आती है। वो कहते हैं कि भारत माता बोलना संसद में अब कब से असंसदीय हो गया, इस पर वो वॉकआउट कर जाते हैं। इसके बाद जब नरेंद्र मोदी आते हैं, घुसते ही वो कहते हैं कि यहाँ पर जो फिशरमैन के ऊपर यानी जो मछुआरे होते हैं उनके ऊपर बिल आ रहा था, तो इसका सबसे ज़्यादा फायदा केरल को होता, क्योंकि केरल में ये मछुआरे लोगों की मतलब इस पे उनकी जीविका आश्रित है, बहुत सारे मछुआरे हैं, तो इस पे सबसे ज़्यादा खुश होना चाहिए था केरल के सांसदों को। अब केरल से सांसद उनका मतलब था राहुल गांधी से, राहुल गांधी केरल के वायनाड से सांसद हैं और इस पर वो ताना मारते हैं कि जब मछुआरों की बात आई, जो केरल का अहम मुद्दा है, उसी पर जो केरल के सांसद है वहीं भाग खड़े हुए हैं, उनको कोई दिलचस्पी नहीं है, क्योंकि उनको तो सिर्फ राजनीति करते हैं, करनी है। इसके बाद वो बात करते हैं कि जो कभी आपस में एकदम लड़ाई करने वाले लोग थे, एक दूसरे के ऊपर जबरदस्त छींटाकशी करने वाले लोग थे, वो सारे लोग एक साथ खड़े हो गए हैं, लेकिन उनको कुछ भी अच्छा मुद्दा है इस पे बात नहीं करना है। यहाँ पे टेक्नोलॉजी के ऊपर बिल आया था, उस पर बात हो सकती थी, लेकिन इनको वो नहीं करना है। जो डिजिटल डाटा होता है उसके प्रोटेक्शन से संबंधित जो बहुत बड़ी बात है, पूरा देश पूरा विश्व जिसको लेकर बात कर रहा है, वो बिल आया था, लेकिन विपक्ष के जो I N D I A गठबंधन बनाने वाले जो लोग हैं उनको इस पर बात नहीं करनी है, क्योंकि उनको अपना स्वार्थ दिखता है। उनको लगा कि अविश्वास प्रस्ताव के बहाने हम लोग अपना सरकार बना लेंगे। वो लोग संसद में ही बैठकर मतलब सपना देखते हैं कि हम सरकार बना लें, लेकिन हो जाता है ठीक उल्टा। ये लोग आते हैं हमको आउट करने, लेकिन इतना नो बॉल फेंकते हैं कि हमारी सरकार को फायदा हो जाता है और हर बार कुछ सीट ज़्यादा ही हम लोग जीत जाते हैं। भाजपा भी कुछ लोग कुछ ज़्यादा सीट जीतती है और इसके साथ साथ एनडीए गठबंधन भी कुछ ज़्यादा सीट जीतती है। जब जब ईश्वर की हम पे कृपा होती है, वो भगवान को इसके लिए शुक्रिया अदा करने लगते हैं कि जब भगवान हमारे लिए अच्छा चाहता है तब इनके मन में वैसा चीज़ भर देता है कि ये लोग अविश्वास प्रस्ताव लेकर आते हैं। और जितना संख्या ये अपना दिखाते हैं कि हम लोग इतने लोग हैं, जब वोटिंग की बारी आती है, जब मतदान होता है तो वो उससे भी कम होते हैं। देश की नज़रों में पहले ही एक्सपोज हो जाते हैं और इसके बाद जब ये लोग चुनाव में जाते हैं, जब ये लोग वोट लेने जाते हैं, तो जनता उससे उससे भी बुरा नतीजा इन लोगों को दिखाती है। और जैसे 2018 में अविश्वास प्रस्ताव लाकर ये लोग 2019 में हारे थे और हम लोगों को बढ़त मिला था, वैसा ही फिर 2023 में इन लोगों ने किया है, वही गलती फिर से ये लोग दोहरा रहे हैं। और 2024 में जब चुनाव होगा तो हमारी सरकार और ज़्यादा सीटों से आगे बनने वाली है। इस बार और ज़्यादा बहुमत से हमारी सरकार बनेगी, भाजपा को भी और ज़्यादा सीट मिलेगा और इसके साथ साथ जो एनडीए गठबंधन है वो और ज़्यादा मजबूत होने वाली है। और जो एक तरह से कहें, जब मोदी भाषण दे रहे थे तो कोई विरोध की आवाज़ भी उतना कुछ नहीं आ रहा था। एक तरह से तो देखा जाए तो राहुल गांधी और उनके साथ कुछ सांसद थे, वो पहले ही वॉकआउट कर गए थे। वहाँ पे जो सोनिया गांधी हैं और भी एनसीपी के नेता थे, जो जेडीयू के नेता है ललन सिंह, ये लोग बैठे हुए थे, लेकिन कोई कुछ खास बोल नहीं रहा था और नरेंद्र मोदी चुपचाप उनको जो बोलना था, जो कहना था, वो बोलते रहे। बाकी आप लोग मोदी के इस भाषण के ऊपर क्या कुछ कहना चाहते हैं, आप इससे कितने सहमत हैं, कमेंट बॉक्स में अपनी राय बता सकते हैं। जनता जंक्शन देख रहे थे आप, बहुत बहुत धन्यवाद।